इस लेसन में हम बात करने वाले हैं variables की, मगर उससे पहले हमें अपने प्रोजेक्ट को ओपन करना होगा। अगर आपने भी मेरी तरह पाईचार्म को क्लोज़ कर दिया था तो आप अपने पाईचार्म को ओपन करो और पाईचार्म को ओपन करने के बाद आप इस प्रोजेक्ट्स टैब पे आओ और आप इस पर क्लिक करो। उसके बाद आपको यहाँ पे आपने जितने भी प्रोजेक्ट्स क्रिएट किए हैं उन सभी के नाम मिल जाएंगे, उन सभी का एक लिस्ट मिल जाएगा आपको। फिर जिस भी प्रोजेक्ट को ओपन करना आप उस पर क्लिक करो, आपका प्रोजेक्ट ओपन हो जाएगा। हमने अब तक में सिर्फ एक ही प्रोजेक्ट बनाया है तो उसका लिस्ट यहाँ पे आ गया है, उसका नाम यहाँ पे आ गया है और अब हमें इसे ओपन करना है। तो मैं इस पर एक बार क्लिक करूँगा और पाईचार्म मेरे लिए इस प्रोजेक्ट को खोल देगा। ऑलराइट, अब हम चलिए बात करते हैं variables की, मगर उससे पहले हमें एक फ़ाइल बनानी होगी, क्योंकि जो भी हम बात करेंगे variables की, जो भी हम कोड लिखेंगे हम उसी फाइल में लिखेंगे। तो आप यहाँ पे राइट क्लिक करो, फिर न्यू पे जाओ और फिर आप पाइथन फाइल पे जाओ और यहाँ पे आप फाइल का नाम दे दो variables और आप एंटर करो और आपका फाइल यहाँ पे बन जाएगा। ओके, तो चलिए अब हम बात करते हैं कि आखिर ये वेरिएबल क्या होता है। मैं आपको अलग-अलग तरीके से समझाने की कोशिश करूँगा, मैं आपको कुछ टेक्निकल टर्म में समझाऊंगा, उसके बाद मैं आपको एक सिंपल लैंग्वेज में समझाऊंगा। तो चलिए पहले समझते हैं वेरिएबल क्या होता है टेक्निकल टर्म में। जैसा कि आप जानते ही होंगे कि हमें अपने प्रोग्रामिंग में बहुत सारे वैल्यूज़ को सेव करना होता है, बहुत सारे डेटा को सेव करना होता है और उस डेटा को हम बाद में यूज़ करते हैं अपने प्रोग्राम में, अपने सॉफ्टवेयर में। तो ठीक उसी काम को करने के लिए, अपने डेटा को सेव करने के लिए हम variables का यूज़ करते हैं। मगर ये वेरिएबल क्या होता है, ये कैसे सेव करता है, अब हम इसे समझते हैं। वेल, जैसा कि हमारा बॉडी सेल से बना होता है, हमारा जो बॉडी है, ह्यूमन बॉडी या फिर एनिमल बॉडी या कोई भी बॉडी, वो सेल से बना होता है। ठीक उसी तरह कंप्यूटर का जो मेमोरी होता है, कंप्यूटर का जो रैम होता है, वो भी मेमोरी सेल से बना होता है। यानी कि हमारी बॉडी जैसे कि सेल से बनी होती है, कंप्यूटर का मेमोरी भी सेल से बना होता है और उसी सेल के अंदर में हम अपने डेटा को स्टोर करते हैं। और वेरिएबल क्या करता है कि हम किसी एक सेल में अपने वैल्यू को स्टोर कर देते हैं और उसी मेमोरी सेल को हम एक नाम दे देते हैं, एक वेरिएबल का नेम दे देते हैं और उसमें हम अपने डेटा को स्टोर करते हैं। और जब भी हमें उस वैल्यू का यूज़ करना होता है, जब भी हमें उस डेटा को यूज़ करना होता है, तो सिर्फ हम उस वेरिएबल नेम का यूज़ करते हैं और वो वेरिएबल नेम जिस भी सेल पर हमने दिया था वो उसके सेल के अंदर से वो वैल्यू निकाल के हमें दे देता है। मैं एक बार इसे फिर से रिपीट कर रहा हूँ, हमारा बॉडी जैसे सेल से बना होता है, ठीक उसी तरह मेमोरी भी सेल से बना होता है, वो भी मेमोरी सेल से बना होता है।
और उन्हीं मेमोरी सेल्स में हम अपने डेटा को, अपने वैल्यू को स्टोर करते हैं। और स्टोर करने के लिए हम क्या करते हैं, हम किसी सेल को एक नाम दे देते हैं और उसी सेल के अंदर में हम अपने वैल्यूज़ को डाल देते हैं। और उसको नाम हम इसलिए देते हैं कि जब भी हमें उस वैल्यू को यूज़ करना होगा तब हम उस नाम का यूज़ करेंगे और फिर वो वैल्यू हमें मिल जाएगा। ओके, अगर आपको ये समझ में नहीं आ रहा है तो कोई बात नहीं है, मैं एक सिंपल लैंग्वेज में आपको समझाने वाला हूँ, लेकिन ये सिंपल लैंग्वेज टेक्निकली करेक्ट नहीं है। सो, अगर आपको सिंपल लैंग्वेज में समझना है तो आप बस ये समझो कि वेरिएबल एक बॉक्स हो गया, एक कंटेनर हो गया जिसके अंदर में आप अपने वैल्यूज़ को स्टोर करते हो। जैसा कि किसी बॉक्स में आप अपने बुक्स को, अपने आ, दूसरे आइटम्स को स्टोर करते होगे, ठीक उसी तरह वेरिएबल एक ऐसा बॉक्स है, एक ऐसा कंटेनर है जिसके अंदर में हम अपने वैल्यूज़ को, अपने डेटा को स्टोर करते हैं। ये सिंपल होगा। या फिर अगर आप किसी बॉटल का एग्जांपल ले लो, आप अपने बॉटल में वाटर स्टोर करते हो तो ठीक उसी तरह वेरिएबल आपका एक बॉटल हो गया जिसके अंदर में आप डेटा को स्टोर करते हो। ये था आपका सिंपल लैंग्वेज वाला। सो चलिए अब हम देखते हैं कि हम वेरिएबल बनाते कैसे हैं। और उसके लिए मैं यहाँ पर इस एडिटर में आ जाऊँगा, मैं इस वेरिएबल डॉट पाई फाइल पे क्लिक करूँगा और फिर मैं इस एडिटर पे यहाँ पे आ जाऊँगा। अब मैं सबसे पहले अपना एक पहला वेरिएबल बनाऊँगा और इस वेरिएबल में मैं अपना नाम स्टोर करूँगा। तो अभी हमने क्या बात किया था, हम एक मेमोरी सेल को एक नाम देंगे और उसके अंदर में हम अपने वैल्यूज़ को स्टोर करेंगे। तो चलिए एक वेरिएबल नेम हम यहाँ पे बनाते हैं। और वेरिएबल नेम बनाना बहुत ही ईजी है, आप सिर्फ अपना वो वेरिएबल नेम लिखो। तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ नेम, क्योंकि ऑब्वियसली मैं इसमें अपना नेम स्टोर करने वाला हूँ तो नेम ज़्यादा बेटर होगा यहाँ पे रखना। और उसके बाद मैं इक्वल टू का साइन दूंगा और उसके बाद मैं अपने नाम को यहाँ पे लिख दूंगा। और जैसा कि हमने पहले बात किया था हेलो वर्ल्ड वाले लेसन में कि अगर हमें कुछ भी टेक्स्ट को लिखना होता है प्रोग्रामिंग में तो हम उसे सिंगल कोटेशन या फिर हम उसे डबल कोटेशन के अंदर लिखते हैं। तो मैं यहाँ पे इस डबल कोटेशन के अंदर में अपना नाम लिख दूंगा और अब ये जो नाम है ये स्टोर हो गया इस नेम नाम के वेरिएबल में। अब ये जो डेटा है वो स्टोर हो गया एक मेमोरी सेल में और उस मेमोरी सेल का नाम है नेम। अब आपको समझ में आया, ये जो डेटा है, ये जो शुभम सौरभ जो मेरा नाम है वो स्टोर हो गया एक मेमोरी सेल में और उस मेमोरी सेल को हमने नाम दे दिया है नेम। ओके, और ये जो इक्वल टू है यही मेन यहाँ पे काम कर रहा है। जो भी हम इस साइड वैल्यू लिख रहे हैं ये इक्वल टू उठा करके उसे इस नेम नाम के मेमोरी सेल में डाल रहा है। सिंपल, बहुत ही ईजी। आप चलिए बात करते हैं कि इस डेटा को हम एक्सेस कैसे करेंगे? वेल, वो भी बहुत आसान है। अभी हम क्या करेंगे, हम इस शुभम सौरभ को, इस डेटा को कंसोल में यहाँ पे प्रिंट कराएंगे। तो हम जानते हैं कि प्रिंट कराने के लिए हम प्रिंट फंक्शन यूज़ करते हैं, तो मैंने यहाँ पे डाल दिया प्रिंट। और अब हम क्या करेंगे, वेल, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि आपको डेटा को अगर एक्सेस करना है तो आपको सिर्फ अब उस वेरिएबल नेम को यूज़ करना होगा। हमने जो मेमोरी सेल को नेम दिया था हमें उसका यूज़ करना होगा, और मेमोरी सेल का नेम हमने दिया था नेम, तो हम यहाँ पे डाल देंगे नेम। और आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे मैंने कुछ भी कोटेशन ये सब नहीं डाला है। हम जब भी किसी वैल्यूज़ को एक्सेस करते हैं किसी वेरिएबल में से, तो हम वहाँ पे डबल कोटेशन या सिंगल कोटेशन यूज़ नहीं करते, हम उस नेम को डायरेक्टली लिख देते हैं। ओके, अब चलिए हमने यहाँ पे एक वेरिएबल बनाया, एक मेमोरी सेल में हमने ये वैल्यू डाली और उस मेमोरी सेल का नाम हमने दे दिया नेम। और अब यहाँ पे हम उसी मेमोरी सेल को एक्सेस कर रहे हैं इस नेम नाम से। यहाँ पे उस मेमोरी सेल को हम एक्सेस कर रहे हैं उसके वेरिएबल नेम से। ओके, अब चलिए हम करते हैं इस फाइल को रन। तो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था, आप रन पे जाओ और रन पे जाने के बाद आप इस रन पे फिर क्लिक करो और इस रन पे क्लिक करने के बाद आपको अपना फ़ाइल चूज़ करना होगा। तो हमने यहाँ पे इस फाइल में भी अपना सारा कोड लिखा है, तो आप इस पर क्लिक करोगे और फिर आपको कंसोल में यहाँ पे शुभम सौरभ मिल जाएगा। ओके, ये तो बहुत ही इजी था, बट एक क्वेश्चन ये आता है कि क्या हम अपने मेमोरी सेल में सिर्फ और सिर्फ टेक्स्ट ही स्टोर कर सकते हैं? वेल, आंसर आपका है नहीं। हम यहाँ पे इंटीजर भी स्टोर कर सकते हैं, हम यहाँ पे डेसिमल वैल्यूज़ भी स्टोर कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे स्टोर करता हूँ रेटिंग, और ये हो गया इस कोर्स का रेटिंग। तो क्या लगता है इस कोर्स को क्या रेटिंग मिलना चाहिए? फाइव आउट ऑफ फाइव? बिल्कुल। ओके, तो यहाँ पे मैंने क्या किया है, वेल, यहाँ पे एक मेमोरी सेल है और उस मेमोरी सेल में हम इस फाइव इंटीजर को स्टोर कर रहे हैं और उस मेमोरी सेल का हमने नाम दे दिया है रेटिंग। ओके, सो यहाँ पे हम एक वेरिएबल क्रिएट कर रहे हैं, एक वेरिएबल बना रहे हैं जिसका नाम है रेटिंग, और उस रेटिंग में हम फाइव वैल्यू डाल रहे हैं, फाइव एक इंटीजर वैल्यू डाल रहे हैं। और क्योंकि ये इंटीजर वैल्यू है इसलिए हम यहाँ पे कोई भी कोटेशन नहीं डाल रहे हैं। ओके, तो चलिए अब हम इसे भी प्रिंट करते हैं और हम इसे इस नेम के नीचे प्रिंट करेंगे। सो प्रिंट, और यहाँ पे मैं डाल दूँगा रेटिंग। आप यहाँ पे देखो कि आपको कोड का सजेशन आ रहा है, इसीलिए मैंने आपको ये आईडीई डाउनलोड और इंस्टॉल करने के लिए बोला था, क्योंकि ये आईडी आपको बहुत सारे फीचर्स देता है, आपको बहुत हेल्प करता है कोडिंग में। तो मैं अब इस पर क्लिक कर दूंगा और यहाँ पे मेरा कोड ऑटोमेटिकली कंप्लीट हो गया है। और मैं फिर से रन पे जाऊंगा और मैं इस रन पे फिर क्लिक करूंगा और आप मुझसे पूछेगा किस फाइल को रन करना है, तो मैं इस वेरिएबल्स पे क्लिक करूंगा और आप देखोगे शुभम सौरभ यहाँ पे प्रिंट हो गया है और फिर यहाँ पे प्रिंट हो गया है फाइव। ओके, अब चलिए हम बात करते हैं वेरिएबल की एक और फीचर की, क्योंकि आपने जब भी मैथ्स में वेरिएबल को पढ़ा होगा तो आपको पढ़ाया गया होगा कि वेरिएबल एक वैसा चीज़ होता है जिसका वैल्यू वेरी करता है, यानी कि उसका वैल्यू बदलता है। वेल, यहाँ पर भी बिल्कुल वैसा ही है। हम यहाँ पे जो वेरिएबल बना रहे हैं उसमें हम जो भी वैल्यू डाल रहे हैं हम उस वैल्यू को चेंज भी कर सकते हैं। सो, मैंने यहाँ पे जो नेम डाला है शुभम सौरभ, हम इसको चेंज करके कुछ और भी डाल सकते हैं। तो चलिए अब हम वो काम करते हैं और वो हम आखिर कैसे करेंगे। वेल, आपको जहाँ पर भी उस वैल्यू को चेंज करना है तो मैंने यहाँ पे वैल्यू को इनिशलाइज किया है, मतलब यहाँ पे मैंने अपने वेरिएबल को क्रिएट किया है, तो ये काम हम उसके नीचे ही करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे आते हैं इस प्रिंट के नीचे। आ, यहाँ पे हमने एक बार वैल्यू प्रिंट कर दी है। इसके नीचे हम यहाँ पे आते हैं और हम यहाँ पे अपने इस नेम वेरिएबल के वैल्यू को चेंज करेंगे। तो वैल्यू चेंज करने के लिए आप सबसे पहले वेरिएबल के नेम को लिखो, आप उस मेमोरी सेल के नेम को लिखो। तो मैंने यहाँ पे डाल दिया नेम और उसके बाद फिर आप इक्वल टू लिखो। ये बिल्कुल सेम है जैसे हम यहाँ पे करते हैं, एग्जैक्ट सेम प्रोसेस है। आप सबसे पहले अपने वेरिएबल के नेम को लिखो, फिर आप इक्वल टू लिखो और फिर आप अपना वैल्यू लिखो। तो मैं यहाँ पे वैल्यू दूंगा Python course. Okay all right. अब हम क्या करेंगे, अब हम इस चेंज्ड वैल्यू को भी प्रिंट करेंगे। तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ प्रिंट और इसके अंदर में मैं डाल दूँगा नेम, क्योंकि हम इस नेम को प्रिंट करना चाहते हैं। ऑल राइट, तो चलिए अब इस फाइल को हम रन करते हैं और मैं आपको अब दिखाने वाला हूँ कि रन करने का, फाइल को, अपने कोड को रन करने का एक और तरीका है। आप यहाँ पे इस कॉर्नर में जाओ और आप यहाँ पे देखो कि आपका variables फाइल पहले से लोड किया हुआ है। अगर आपको किसी दूसरे फाइल को रन करना है तो आप इस पर क्लिक कर सकते हो और उस फाइल को सेलेक्ट कर सकते हो। लेकिन हमें इस variables को ही रन करना है तो मैं इस वेरिएबल पे ही क्लिक करूँगा, इसी फाइल पे, और फिर मैं इस रन बटन पे क्लिक करूँगा और आप देख सकते हो कि हमारा यहाँ पे सभी वैल्यू प्रिंट हो गया है। बट हम समझते हैं कि यहाँ पे शुभम सौरभ क्यों आ रहा है, क्योंकि हमने तो नेम चेंज कर दिया था। वेल, यहाँ पे हमने वैल्यू क्रिएट की, यहाँ पर हमने नेम में शुभम सौरभ वैल्यू डाली और यहाँ पे उस वैल्यू को हम प्रिंट कर रहे हैं और अब तक हमारा वैल्यू चेंज नहीं हुआ है। और फिर यहाँ पर हम अपने वैल्यू को चेंज कर रहे हैं और फिर जब हम इसे इधर प्रिंट करा रहे हैं तब हमारा वैल्यू चेंज हुआ है। तो इससे हमें ये पता चलता है कि कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में और इस पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में जो भी कोड रन करता है वो ऊपर से नीचे की तरफ रन करता है। तो सबसे पहले ये कोड एग्जीक्यूट होगा, फिर ये कोड एग्जीक्यूट होगा और फिर ये कोड एग्जीक्यूट होगा और फिर यहाँ पे नेम का जो भी वैल्यू है वो आ जाएगा। तो नेम का अभी वैल्यू क्या है, नेम का अभी वैल्यू है शुभम सौरभ। अभी तक हमने कोई वैल्यू चेंज नहीं की है, इसीलिए यहाँ पे शुभम सौरभ प्रिंट हो रहा है। और फिर उसके बाद हम उसके नीचे आएंगे और फिर हम यहाँ पे वैल्यू चेंज कर रहे हैं, तो यहाँ पे वैल्यू चेंज हो गई नेम की।
और फिर उसके नीचे जैसे ही हम वैल्यू प्रिंट कर रहे हैं नेम का तो चेंज्ड वैल्यू यहाँ पे आ रहा है और उसके नीचे यहाँ पे रेटिंग आ रहा है जो यहाँ पे आ गया फाइव। तो ये था हमारा आज का लेसन variables का। हमने इस लेसन में बात किया कि वेरिएबल क्या होता है। मैं एक बार इसे फिर से रिपीट कर देता हूँ। सिंपल लैंग्वेज में समझो तो वेरिएबल सिर्फ एक कंटेनर है जिसके अंदर आप अपने वैल्यू को स्टोर कर सकते हो। थोड़े टेक्निकल डिटेल में अगर हम जाएंगे तो हमें पता चलता है कि वेरिएबल कुछ भी नहीं है, सिर्फ एक मेमोरी सेल है जिसको हमने एक नाम दे दिया है और उसी मेमोरी सेल के अंदर हम अपने वैल्यूज़ को स्टोर करते हैं, हम अपने डेटा को स्टोर करते हैं। और क्योंकि हमने उस मेमोरी सेल को एक नाम दे दिया तो उस मेमोरी सेल को हम बाद में उसी नेम से यूज़ कर पाते हैं। ऑलराइट, ये था सिंपल एक्सप्लेनेशन वेरिएबल क्या होता है। और यहाँ पे हमने ये भी सीखा कि हम वेरिएबल कैसे बनाते हैं और हमने ये भी सीखा कि हम वेरिएबल के वैल्यू को चेंज कैसे करते हैं। और यहाँ पे हमने ये भी सीखा कि हम वेरिएबल में कितने अलग-अलग टाइप के डेटा को स्टोर कर सकते हैं। मगर ये पार्ट कि हम किसी वेरिएबल में कितने तरह के डेटा को स्टोर कर सकते हैं ये कंप्लीट नहीं हुआ है। हम यहाँ पे और भी अलग-अलग तरह के डेटा को स्टोर कर सकते हैं और इसी के बारे में, इसी टॉपिक को हम डिस्कस करने वाले हैं अगले लेसन में। सो तब तक के लिए बाय।